नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel education for India में। आज हम एक बार फिर से आप लोगों के सामने एक बहुत ही प्रसिद्ध लेखक के जीवन परिचय को लेकर आए हैं, जिनका नाम है श्री माधव देव। अब इनकी जीवन परिचय में इनके जन्म, मृत्यु, इनकी रचनाएं, इन सब के बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं श्री माधव देव जी के जीवन परिचय के बारे में। असम राज्य के जिन महापुरुषों के द्वारा धर्म क्रांति की स्थापना हुई, जिनके द्वारा सांस्कृतिक एवं आध्यात्मिक गतिविधियों का पुनर्जीवन हुआ और जिनकी अमरवाणी का अक्षय प्रसाद पाकर असमिया साहित्य धन्य हुआ, गौरवान्वित हुआ, उनमें माधव देव का नाम बड़े ही आदरपूर्वक से लिया जाता है। श्री माधव देव के सबसे प्रिय अनुयायी शिष्य थे। इनका जन्म नौगांव जिले के लेतुपुखरी नामक ग्राम में सन चौदह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। माधवदेव जन्मतः शाक्त थे, पर श्रीमंत शंकरदेव के संपर्क में आके ये वैष्णव हो गए थे। इन्होंने आजीवन अपने सारे जीवन काल में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार किया। ये अन्यान्य विषयों के परम ज्ञाता थे। इनमें संगीत विद्या की आश्चर्यजनक शक्ति थी। ये अपने युग के विख्यात गायक भी थे और इन्होंने आजीवन ब्रह्मचारी होकर श्रीमंत शंकरदेव द्वारा प्रसारित वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार भी किया था। सन पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में इनकी इहलोक की लीला समाप्त हुई। अब हम लोग जानेंगे माधवदेव की रचनाएं। माधवदेव की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं। जैसे पहला है namghokha, ये इनका बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। दूसरा है रामायण आदिकांड, तीसरा है भक्ति रत्नावली, चौथा है नाम मालिका, पांचवा है राज सूय यज्ञ, छठा है जन्म रहस्य, सातवां है शंकरदेव कृत भक्ति रत्नाकर का भाष्य, आठवां में नंबर पर है चोर धरा, नौवें नंबर में पिंपरा गुचोवा, दसवें नंबर में भूमि लेटोवा, ग्यारह में भोजन विहार एवं बारहवें नंबर में अर्जुन भंजन। namghokha और भक्ति रत्नावली माधवदेव की बहुत ही सर्वश्रेष्ठ रचनाएं हैं। namghokha ग्रंथ में एक हजार पद संग्रहित हैं। यह ग्रंथ इनकी परिपक्व अवस्था की रचना है। इसमें गीता और उपनिषद के दार्शनिक भावों का पूर्ण रूपेण सामंजस्य हुआ है। इसके तथ्यों का निरूपण बिल्कुल संगीतमय है। यह ग्रंथ इनके आदर्श व्यक्तित्व की निशानी है। भक्ति रत्नावली बारह अध्यायों में समाई हुई गूढ़ तत्वों से भरपूर मर्म स्पर्शी ग्रंथ है। बरगीत भी भक्ति रस से सरोवर भक्त हृदय का विहंगम अस्तित्व है। माधवदेव की विनयशीलता एवं संगीतात्मक अभिव्यक्ति का अभिव्यंजन इसमें हुआ है। इनकी हरि भक्ति ध्रुव तारे की तरह अचल भाव से स्थापित होकर कल्याणमय भक्ति पद की ओर अग्रसर होने में हमें प्रेरित करता है। तो ये था एक छोटा सा जीवन परिचय माधवदेव जी के बारे में, जिसमें इनकी जन्म, मृत्यु और इनकी रचनाओं के बारे में हम आप लोगों को बताएं। यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हम आपको इसी तरह के प्रसिद्ध जीवन परिचय और और भी हिंदी से संबंधित विषय के टॉपिक के बारे में वीडियो के रूप में बता सकें। और यदि आपको हमारे ये सभी वीडियो टेक्स्ट के रूप में चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट www.education4india पर भी जाकर टेक्स्ट के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।